जहिन साथियों साथियों आज लेकर हाजिर हैं लोग कॉर्स टू यानि कि कॉंटेंप्रोरी इंडिया और इजुकेशन के मॉस्ट वी वी आई कोश्चन के साथ तो दोस्त आज का कोश्चन है समानता, स्वतंतरता, धर्म निर्पेचता और समाजिक न्याय के संदर्व में भारतिय समिंधान के कौन कौन से प्रावधान है यानि कि समानता के अधिकार, स्वतंतरता के अधिकार, धर्म नेपेचता और समाजी के न्याय को देखते हुए भारतिय समिंधान में कौन कौन से पारवधान है इसके बारे में विवेचना करना है तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं सबसे पहले हम लोग लिखे हुए हैं आंसर में शमामता का अधिकार इसमें लिखा है मौलिक अधिकार भारत के समिंधान के भाग 3 और ब्रैकेट में लिखा है अनुछेद कहां से कहां तक 12 से 35 में निहित अधिकारों के अधिकार और अधिकारों के चाटर है यानि कि जब भारत का समिंधान देखेंगे तो समामता का अधिकार का जो जिक्र किया गया है तीसरी भाग में और कहां से कहां तक अनुछेद तब 12 से 35 अनुछेद में इसका जिक्र किया गया है समामता का अधिकार, कानून, शमामता, धर्म, जाती, लिंग या जन्म अस्थान पर भेद भाव की रोकथाम और रोजगार के मामले में और कि समामता अस्प्रिस्यता को खतम करने और खिताब उनमूलन सामिल है देखिए अब इसका मिन उदे से क्या है? समामता का अधिकार का मिन उदे से है कि चाहे वो किसी कानून का है उसका अधुकार सभी को कानून पर है समानता का है धर्म का है जाती का है लिंग है या जनम अस्थान पर भेद भाव को या कि किसका कहा जनम अस्थान है उसको भेद भाव को रोकने के लिए ये उदेश से बनाया गया है फिर आगे लिखता है समिधान प्रदान करता है कि सभी नागरिक कानून से पहले बराबर हैं यानि कि समिधान का ये कहना है कि सभी नागरिक जो होते हैं वो कानून के हिसाब से बराबर होते हैं नागरिक जाती, लिंग, धार्मिक, बिस्वास या जन्म अस्थान आदि क्या धार पर कोई भेदभाव नहीं हो सकता है समिधान ये कहता है कि चाहे वो कोई भी जाती का हो, कोई भी लिंग हो, कोई भी धर्म का हो उसके जनमस्थान कहीं के भी हो उनको कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए उनसे भेदभाव नहीं रखना चाहिए भारतिये कानून के अनुछेद 14 के तहत यानि कि भारत के जो कानून है उसमें 14 अनुछेद के तहत देखा जाए तो समानता का अधिकार है यानि कि समानता के अधिकार को अनुछेद 14 में बताया गया है यह मौलिक अधिकारों में से एक है यानि कि जितने भी मौलिक अधिकार है उसमें समानता का अधिकार एक अलग महत्व है उसका एक प्रमुक है यह न केवल भारतिये नागरीकों को बलकी गैर नागरीकों को भी अधिकार है यानि ये बोल रहा है कि ये सिर्फ भारत में रहने वालों के लिए नहीं जो बिदेशों से आए हुए हैं उनके लिए भी ये लागू होता है अनुछेद 14 कहता है कि सभी कानून की आँखों के बराबर है यानि कि ये कहने का मतलब कि समिंधान के अनुसार, अनुछेद 14 के अनुसार, सभी जो है लोग कानून का आखों के सामने बराबर पे हैं, यानि कानून के सामने सभी बराबर हैं फिर आगे लिखता है समानता का अधिकार समिंधान के अनुछेद 14, 15, 16, 17, 18 में प्रदान किया गया है एक महतवपूर्ण और सार्थक अधिकार है यानि कि समामता के अधिकार को समिंधान के अनुछेद 14 में भी बताया गया है 15 में भी, 16 में भी, 17 में भी और 18 में भी इसको बताया गया है तो कुल मिलाकर ये जो है वो इसका सार्थक अधिकार है मतलब कि और भी अधिकार हैं इसके तो याद रखिएगा ये अनुछेद 14 में, 15 में, 16 में, 17 में और 18 में इसका जिक्र किया गया है फिर अगर आगे बढ़ हैं तो अगला है स्वतंत्रता का अधिकार तो स्वतंत्रता के अधिकार में क्या बताया गया है? चली इसके बारे में भी हम लोग पढ़ते हैं तो स्वतंत्रता के अधिकार भारतिये समिंधान के अनुछेद 19 से 22 तक में भारत के नागरीकों की स्वतंत्रता समंधी बिभीन अधिकार प्रदान किये गये हैं यानि कि स्वतंतरता का जो अधिकार है वो श्रमिंधान के किस अनुछेद में है तो 19 से 22 तक के अनुछेद में है जिसमें भारत के नागुरिकों के स्वतंतरता समंधी अधिकार प्रदान किया गया है इसमें 6 मुलभूत स्वतंतरताओं को परमुख अस्थान दिया गया है ज लिए इसका भी जिक्र कर लेते हैं तब पहला है वाक के और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानि कि कोई भी कोई वाक के बोल सकता है उसका अपना मुह है भाई कुछ भी बोल सकता है तो वाक के और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है दूसरा है सांती पुर्वक सम्मेलन करने की सम्मेलन आप कर सकते हैं लेकिन सांती पुर्वक होना चाहिए कोई उसमें हुर्धंग वेगरा नहीं होनी चाहिए तो इसकी भी आपको स्वतंतरता दे दी गई है और तीसरा है संगम या संग बनाने के स्वतंतरता यानि संगम का म गेंगेंगेंगेंगेंगेंटब , धूकों ना साथ है जरीछत भारत के राज्यों में सरवत्र अबाद संक्र atacants , यानि कि भारत की जो राज्ये हैं उसमें सर्वत्र सर्वत्र का मतलब होता है सबी जगा अबाद संक्र Combine communication एक भारत के किसी भी राज्य में यहां तक कि विदेशों के लिए भी आप संचरन यानि कि आप संचार का माध्यम अपना सकते हैं कहीं आ जा सकते हैं किसी से भी आप बात कर सकते हैं तो इसमें स्वतंतरता दी गई है नंबर पांच है भारत के राज्य छेत्र के किसी भाग में निवास करने और बस जाने की स सब्सक्राइब भारत में जितने भी राज्य हैं वहां आप जाके बस सकते हैं वहां आप अपना जमीन खरीद सकते हैं, मकाने बना सकते हैं, वहां रह सकते हैं, तो इसकी स्वतंदरता दी गई है, तो भारत के किसी भी राज में आप बे ही चक वहां जमीन खरीदिये रही है, कोई दिक्कत नहीं है, इसकी स्वतंदरता दी गई है, और छटा है, कोई भी उपजीविका बयपार या कारोबार करने कि कोई भी आप काम कर सकते हैं कोई भी बिजनस कर सकते हैं कोई भी यहां उपजीविका यानि कि कुछ जीने के साधन अपना सकते हैं यहां पर कोई यह नहीं है कि आप यह बिजनस नहीं कर सकते हैं तो आपको इसकी स्वतंतरता दी बखितए हैं है अगला साथियों जो है ओध journ approved निरपेष्था का दिकार अब ज़्यार इसको हमद देखते हैं कि आखिर धर्म निरपेषथा का जह किया क्या दैसे लिखता है भायरतिय धर्म निरपेष्था अपने आप में एक अनुठी अवधारना है जिसे भारतिय कि विशेष अवसक्ताओं और विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए अपनाया गया है यानि कि धर्ण निर्पेश्ता क्या है तो एक अवधारना है एक माना गया एक बोल सकते हैं मानसीक्ता है जो भारतिय संस्कृति की बिशेश आवसक्ताओं को पूरी पूर्ति करता है जिसे माले जाए कि हम लोगों के संस्कृति में है कि जब कोई भी त्यवहार आया तो उस त्यवहार को कैसे सेलेब्रेट करते हैं तो इस तरीके से एक तरह से संस्कृति बना हुआ है हम लोगों के हाँ कि जब कोई फेस्टिबल आये दिवाली आये तो उस टाइम क्या क्या करना चाहिए जब दसहरा आये तो उस टाइम हम लोगों को किस तरीके से क्या उसका उसका सेलेब्रेशन का क्या तरीका होना चाहिए तो यह संस्कृति से जुड़ा हुआ है एक अधारना है अगे लिखा है धर्म निर्पेचता के महत्व को निम्न बिंदूओं के अंतरगत समझा जाता है यानि कि धर्म निर्पेचता का क्या क्या महत्व है उसको अलग-अलग बिंदू के द्वारा नीचे दरसाया जा रहा है पहला बिंदु में धर्म रिपेचता समाज में बिग्यान वं प्रोदगी की का तर्क वागत को प्रोसेस प्रोसाहित करता है और यह आधूनिक धर्म रिपेचता का महत्व है कि समाज में साइंस को डेवलप करना बिग्ञान को डेवलब करना, टेक्निलोजी, प्रोदुगी का निर्मान करना, क्योंकि आने वाले टाइम में देख रहे हैं, सभी चीज़ें टेक्निकल हो गई, यहां तक हम लोग फोन यूज़ कर रहे हैं, यह भी टेक्निकल है, तो बहुत सारी चीज़ें टेक्निकल हो सभी धर्मों की प्रती एक सहिसनु रवया अपनाता है, यानि कि धर्म को रिलेटर को यह नहीं है, कि एक हिंदू धर्म का है, तो हिंदू ही धर्मानेगा, वो अपना धर्म परिवर्तित कभी कर सकता है, धर्मिक दाइत्वों से वो स्वतन्त्र माना जाता है, आप कोई भी धर्म को अपना सकते हैं फिर है आगे तीसरी पॉइंट धर्म रिपेचता राजनेतिक द्रिष्टी से भी ज्यादा अस्थाई होता है यानि कि धर्म रिपेचता जो है और राजनेतिक द्रिष्टी से यानि कि जो पॉल्टिसियन करते हैं जो लीडर होते हैं, जो नेता लोग होते हैं, उसके दृष्टी से धर्म रिपेचता ज्यादा ही अस्थाई माना जाता है, ज्यादा ही अच्छा है, ज्यादा ही कौमन है, ज्यादा ही अस्टेटिक है फिर है next समाजिक नयाय अब जरी समाजिक नयाय के बारे में हम लोग जानते हैं क्या कि समाजिक नयाय क्या है समाजिक नयाय परदान किये जाने समिंधान के अनुछेद 14 से 18 तक में परतेक ब्यक्ति को समता का धिकार दिया गया है देखिए समाजिक समाज के नियाय के लिए यहनिके समाज में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कहीं न कहीं गलत चीजें करते हैं जैसे किसी का हत्या कर देना किसी का यह कर देना किसी से लडाई जगडा करते रहे देना किसी से बेवज़ कुछ मतलब कुछ घटनाओं को अंजाम द लाने के लिए कि जिसकी गलती है उसको सजा भी मिलनी चाहिए तो इसको लेकर एक नयाय पालिका बनाया गया जिसको हम लोग समाजिक नयाय यानि कि समाज के रूप से उसको क्या दंड दिया जाना चाहिए जो समाज में रहकर गलत करता है तो इसका जीक्र जो है समिंधान के यानि उखेद 14 से 18 तक में किया गया है फिर आगे लिखता है और विधी के समझ समान संब रच्छन प्रदान किया गया है यानि विधी का मतलब क्या मेथड जो अगर सही किया है उसको सही कहेंगे जो गलत किया उसको गलत कहेंगे समान प्रिष्थिती वाले ब्यक्ति के साथ समान बेवार किया जाएगा यानि कि विधी मतलब क्या जैसे आप करेंगे वैसे हम उसको उसका रिप्लाई देंगे या फिर जो अगर मालिजे कि समाज में कोई ब्यक्ति गलत कर रहा तो उसको आप गलत बोलने का एक आपके पास ब्यक्ति कानून के उपर नहीं है इसलिए ऐसा किया गया है कि कोई ब्यक्ति क्योंकि हम पहले भी पढ़ें कि कानून के नजर में सभी एक जैसे होते हैं यही कारण है कि प्रतेक ब्यक्ति चाहे किसी भी पद या अवस्था में है देश को समान बिधी के अधिन रहता है इसलिए तो सभी कानून के हिसाब से सभी लोग बराबर हैं इसलिए कोई बहुत बड़े पोश्ट पे है या को नाम पर समाज को बाटा गया है कि कि समाज का बटवारा जो किया गया है जाति के अगर कोई अलग जाति का है तो उसको एक अलग बटवारा किया गया धर्म हिंदू धर्म मुस्लिम धर्म के हिसाब से उसको बटवारा किया गया भासा यानि कि हम लोग में है तो हम लोग का मग ही भासा है तो हम लोग मग ही छेत्र के कहलाते हैं बंगाल बंगाली बोलते हैं बंगाल के लिए अस प्रिश्यता निवारन अधिनियम 1955 यानि कि बोल रहा है कि समाज में जो असमानता हो रहा है जो एक साथ मिल्यूल कर नहीं रह रह रहे हैं तो इसके प्रती एक अधिनियम पारित किया गया 1955 जो अनुछेद 17 के अनुशार बनाया गया है यानि कि समाज में जो असमानता फैल रहा असमानता का मतलब क्या उच निच की भावना कि हम तुम से जादा अच्छे हैं जादा उच्छे हैं तो निचे वाले लोगों को दबा कर रखते हैं तो इसको मेंटेन करने के लिए एक स अच्छुतपन के अधार पर अच्छुतपन का मतलब क्या जो बहुत नицय जाथशा को होता है उसको में उच्छे वाले लोग एइसा मानते है कि उसमें हमको टच नहीं करना है छूना नहीं है तो अच्छुतपन के अधार पर किसी को आयोगन ठहराना दंड़नी है आप उसको यह कह रहे हैं कि आप तुम नीचा जात है तुम हम में टच नहीं करो तो इसके उपर आपको दंड़नीये अपराद दंडिनिये माना जा सकता है आपको जो है इस पे करवाई की जा सकती है कोई भी ब्यक्ति स्थारवाजनिक पुजा अस्थल में जा सकता है बिल्कुल सही यानि कि कोई भी ब्यक्ति जो है वो सभी जगों पे जा सकता है किसी घाल्ट पवित्र कुमा तलाब नदियों में नहा सकता हैं यानि कि बिलकुल आप फ्री हैं चाहे एक दम ऊच तब दे के लोग हैं नीच में हैं आप प़ित्र अस्थल जैसे गंगा में सब लोग अस्थान कर सकता है इसमें कोई पामंदी नहीं लगाया गया चाहे आप कितना भी गरीब है कितना भी निच Leader का हैं आप मंदिर में जाके पूजा कर सकते हैं तो ऐसी यहां पर बिवस्था बनाई गी है तो साथ क्यों यह थे Contemporary India और Education के Most VVA Question तो दोस्त अगले questions के लिए मिलते हैं फिर हम लोग अगले वीडियो में तो आज की लिए इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद